जय guruji संगत जी। guruji today blessings channel पर आपका स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को शेयर करें और सब्सक्राइब करें और साथ में लगे हुए बेल आइकॉन के बटन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें ताकि डेली अपलोड होने वाली guruji की ब्लेसिंग और सत्संग संगत जी आप तक पहुंचते रहें। संगत जी, अगर आप इंडिया या इंडिया से बाहर दुनिया के किसी भी कोने में रहते हैं और guruji के इस प्यारे से चैनल पर अपना सत्संग अपलोड करवाना चाहते हैं, पूरी दुनिया की संगत के साथ शेयर करना चाहते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखिए हमारे व्हाट्सअप नंबर या हमारे मोबाइल नंबर पर हमें कॉल कर सकते हैं या हमारे से कांटेक्ट कर सकते हैं संगत जी, या अपना सत्संग वॉइस मैसेज के रूप में रिकॉर्ड करके संगत जी आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर हमें भेज सकते हैं ताकि हम guruji के इस प्यारे से चैनल पर आपका सत्संग अपलोड कर सकें। जय guruji. संगत जी, जैसे आप सबको मालूम है कि guruji की आर्मी वालों के ऊपर बहुत ब्लेसिंग्स रहती है, बहुत विशेष कृपा हमेशा से ही रही है, जब से guruji चोले में रहे हैं तब भी और आज भी। आर्मी वालों के लिए guruji के दिल में हमेशा से बहुत खास जगह रहती है। उसका एक बहुत बड़ा कारण भी है संगत, जहाँ तक मैंने समझी है, guruji ने सोझी बख्शी है समझने की, कि आर्मी वाले निस्वार्थ भाव से देश की सेवा करते हैं संगत जी। जब हम अपने कमरों में 20 डिग्री टेम्परेचर एसी का करके आराम से सोते हैं ना संगत जी, तब बॉर्डर पर लेह लद्दाख कश्मीर साइड में माइनस ट्वेंटी में हमारे आर्मी के जवान संगत जी वहाँ पर पहरा दे रहे होते हैं, जाग रहे होते हैं, तभी हम आराम से अपने एसी के कमरे में सोते हैं संगत जी। इसलिए guruji की हमेशा से बहुत ही ब्लेसिंग रही है संगत जी। और मजे की बात देखिए, आज का जो सत्संग है ना, वो भी कहाँ से guruji ने भेजा है संगत जी, हमारे भारत का मुकुट जिसे कहा जाता है, हाँ वो स्टेट, हाँ जी, लेह लद्दाख कश्मीर, हाँ जी, तीन। लेह से आर्मी के अंदर अंकल हैं पोस्टेड, लेह में उनकी पोस्टिंग है इस समय। उनकी आंटी, मैं उनको आर्मी आंटी कह रहा हूँ, इसलिए मैंने स्टार्टिंग में टाइटल भी आर्मी आंटी लिखा है। आर्मी आंटी ने अपना ये सत्संग शेयर किया guruji का, बहुत ब्लेस सत्संग है संगत जी, आपके रोंगटे खड़े कर देगा सत्संग, ऐसा सत्संग है संगत जी। और ये सत्संग हमारे साथ शेयर किया लेह से हमारी आर्मी आंटी guruji की ब्लेस संगत हैं मनीषा कंसवाल आंटी जी। हाँ जी, मनीषा कंसवाल आंटी जी ने लेह से अपना एक प्यारा सा सत्संग guruji के इस चैनल पर शेयर किया है। चलिए सत्संग स्टार्ट करते हैं। जय guruji.
जय guruji, जय guruji संगत जी। शुक्राना guruji, आपका अनंतम शुक्राना मेरे मालिक कि आपने मुझे ये सत्संग शेयर करने का मौका दिया। संगत जी, हम बहुत भाग्यशाली हैं कि हम guruji की संगत हैं। हमने पक्का ही पिछले जन्म में कोई अच्छे कर्म करे होंगे जो हमें खुद महाशिव ने थाम रखा है।
अब मैं guruji से आज्ञा लेती हूँ, guruji मैं सत्संग शुरू करूँ। मेरा कनेक्शन guruji से 2019 अक्टूबर में हुआ, या मैं कहूँ हमें खुद नहीं पता कि हमारा कनेक्शन कब से होता है। उससे पहले ही guruji ने अपनी प्रेजेंस फील करवाना शुरू कर दी थी। 2018 में आ, मुझे हमेशा ड्रीम्स आते थे जिसमें मैं देखती थी कि स्नेक्स, सांप घूम रहे हैं घर में। आ, हमारे घर में हमने फैमिली मेम्बर की तरह सांप हैं, और ये सपना मुझे हर रोज़ ही आता था। हर रोज़ रात को सपना आता था कि घर में सांप हैं और हमने दरवाजे उठाए हुए हैं उनके लिए और फ्रेंडली घर में घूम रहे हैं सांप। एक बार शिव भगवान नज़र आए, शिव भगवान की मूर्ति नज़र आई सफ़ेद रंग की, और बहुत खुशी हुई सवेरे उठ के कि शिव भगवान नज़र आए, और मुझे बड़ा अच्छा लगा कि चलो शिव भगवान साथ में हैं, ये महसूस हुआ। और मेरे को guruji के बारे में सबसे पहले जो बताया था वो मेरी खुद की दोस्त थी जो वहीं हमारे साथ पोस्टेड थे। हम पंजाब में थे, मेरे अंकल जी पंजाब में पोस्टेड थे। तो एक दिन घर में आए वो, और वो हमेशा बोलती थी जय guruji, जय guruji. तो मेरे मन में आता था कि इतनी मॉडर्न है, इतनी मॉडर्न वर्ल्ड में हम रह रहे हैं और ये कौन से guruji को मान रहे हैं। आ, कुछ समझ नहीं आता था कि ये क्यों है, बट फिर भी रिस्पेक्ट के नाते मैंने एक दिन उसको ऐसे ही बोला, मैंने कहा यार मेरे सपने में तो शिव भगवान आते हैं, सांप आते हैं। एक होता है ना आपके मन में, आपको लगता है कि भगवान आपके साथ कनेक्टेड है, और ये नहीं पता कि शिव भगवान तो कनेक्टेड है लेकिन उसके पास तो खुद guruji कनेक्टेड हैं। तो guruji बताने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन होता है ना कि आपको महसूस होता है कि नहीं, आपको ज़्यादा शिव भगवान का हुआ है, guruji कौन है आपको कोई आइडिया नहीं है। तो मैंने उनको बोला कि आप फ़ोटो दिखाएंगे, तो आ, आंटी जी ने फ़ोटो दिखाई, तो मैंने फ़ोटो देखी guruji की। guruji से माफ़ी चाहूँगी, बट मेरे को लगा, मैंने कहा ये पता नहीं क्या मतलब इन चीज़ों को मानती है और किन चक्रों में पड़ गई है। तब ये एहसास नहीं हुआ कि ये तो guruji हैं, महाशिव हैं। उससे पहले भी 2018 में guruji ने कितनी बार मुझे एहसास करवाया अपना। कभी कभार चार बजे आँख खुल जाती थी, तीन बजे आँख खुल जाती थी और उठ के बैठती थी तो मुझे ना डमरू की आवाज़ सुनाई देती थी। कभी कभार रात को घंटी की आवाज़ सुनाई देगी कान में ज़ोर से। दिन में भी एक बार शोर मचा हुआ था तो घंटी की बहुत ज़ोर से आवाज़, जैसे मंदिर में घंटी बजती है वैसे कान में घंटी की आवाज़ सुनाई दी। मेरे को लगा कि मे बी डॉक्टर को चेक करवाना पड़ेगा कि घंटी की आवाज़ क्यों आ रही है बार बार। एक्चुअली हम इतने प्रैक्टिकल वर्ल्ड में रहते हैं तो हमें लगता है कि ये सब scientifically you know medically maybe some problem was there. तो मुझे याद है कि उस टाइम पे 2018 में ही मेरे फादर इन लॉ काफ़ी बीमार चल रहे थे एंड पूर्णमासी का दिन था। उस दिन भी मुझे घंटी की आवाज़ रात को सुनाई दी।
मैं डर गई, बहुत ज़्यादा डर गई। फिर और अगले दिन मुझे, हमें खबर मिली कि मेरी फादर इन लॉ की डेथ हो गई है। आज महसूस होता है कि तब guruji बोल रहे थे, तब वो guruji थे, शिव भगवान थे, बोल रहे थे कि मैं तुम्हारे साथ हूँ, पूरे परिवार के साथ खड़ा हूँ। संगत जी, guruji हमें हर पल प्रोटेक्ट करते हैं, हर पल हमारी रक्षा करते हैं, हमारे साथ रहते हैं, हर पल रहते हैं। हमारी भी प्रोटेक्शन guruji ने कोविड के टाइम पे करी, जब लॉकडाउन लगा हुआ था तब उस टाइम पे हमारी पोस्टिंग आई है, अंकल जी की पोस्टिंग आई आसाम। और उससे एक महीने पहले ही guruji ने हमें एक गिफ्ट दिया था, एक पैरट का बच्चा जो गार्डन में गिरा हुआ था। और guruji को पता था कि मुझे जानवरों से बहुत प्यार है, तो guruji ने एक ऐसा चीज़ दिया जिसको हम ना छोड़ सकते थे और ना स्टेट थी उसको उड़ाने की, ना उसकी मदर मिल रही थी, कुछ नहीं थी, तो हमने उसको पाल लिया। फाइनली पूरा एक महीने का वो हुआ, समझ में आने लगा, you know beak थी उसकी, पता चल रहा था कि पैरट का बेबी है वो। फाइनली फिर हम मूव करने का टाइम आ गया, पैकिंग वैकिंग मूव करने का टाइम आ गया। तो अब डिसीजन ये था कि फ़्लाइट में जाएं कि ड्राइव करके जाएं, लेकिन guruji की जैसी इच्छा, आ, हमने डिसीजन लिया कि हम कार में जाएंगे। और बच्चे वगैरह भी थे कि नहीं, उसको हम पैरट को छोड़ नहीं सकते, हम कार में जाएंगे, because वो इंडियन पैरट था तो वो हमें डर था कि फ़्लाइट में नहीं लेके जा सकते हम उसको। तो हमने we drove down from Bathinda to Assam और एग्जैक्टली हमें एट डेज़ लगे, हर रोज़ हम आठ आठ घंटा ट्रैवल करते थे because of that parrot. उस टाइम पे रियलाइज़ नहीं हुआ कि वो पैरट क्यों आया है, बट बाद में पता चला कि guruji ने हमें प्रोटेक्ट किया। वो फर्स्ट वेव थी, उस टाइम पे guruji ने हमें इतना प्रोटेक्ट किया कि फ़्लाइट में जो भी आ रहा था वो कोविड पॉजिटिव हो रहा था और हम कार में सेफली रुक रुक के, कैंट में रुक रुक के हम असम पहुंच गए। और वो पैरट हमारे लिए बहुत ख़ास था, वो फैमिली मेम्बर बन गया था। संगत जी, इतना डिफ़िकल्ट हो जाता है, जिस तरह हम पेट डॉग को पालते हैं उस तरह से हमारी लाइफ में वो आया था। और एग्जैक्टली फाइव मंथ्स हमारे साथ रह के वो एक दिन असम में उड़ गया। अब वो जिस दिन उड़ा संगत जी, तो ऐसा लगा कि मेरा बच्चा गुम हो गया। अब उस स्टेट में ये था कि मुझे सिर्फ महाशिव दिख रहे थे सामने। मैं दिन भर तो ढूंढती रह गई, वो कभी एक पेड़ से दूसरे पेड़ में, थोड़ा लोग भी देख रहे थे बट मेरे को कोई शर्म नहीं थी क्योंकि वो एक जान थी हमारी। तो हम मैं ढूंढती रह गई उसको। रात हो गई तो रात को वो जवाब भी दे रहा था लेकिन नीचे नहीं आ रहा था, वो उसको लगा नहीं आना नीचे। तो रात को मैं शिव भगवान से बात कर रही थी, मैंने कहा जल्दी भी सो गई, मैंने कहा शिव भगवान अभी जो करोगे आप करोगे, आपने उड़ाया, आपने दिया था, आपने किया है। लेकिन मैं बहुत नाराज़ हो गई और पूरी रात ही मैं रोती रही, शिव भगवान को याद करती रही। फिर तीन बजे करीब आ, एक मैं इंस्टाग्राम पे देख रही थी, स्क्रॉल कर रही थी, तो उसमें लिखा हुआ आया सजेशन फॉर you guruji. अब जब आया सजेशन फॉर you guruji तो मुझे फेस जाना पहचाना लगा, जो मेरी दोस्त ने मुझे दिखाया था, बरखा आंटी ने मुझे पहले भी दिखाया था कि guruji के बारे में। तो मेरे को तब मैंने उनके रो रो रही थी मैं, क्योंकि एक माँ का दिल हो गया था उस टाइम पे, ऐसा लगा था बच्चा गायब हो गया मेरा। मैंने यूट्यूब में गई, यूट्यूब में guruji के बहुत सारे सत्संग सुनने शुरू कर दिए, आ, गाने सुनना शुरू कर दिए, जिनको मैं मानती नहीं थी, जिनको मैंने कभी सोचा नहीं कि वो इतने इम्पोर्टेंट इतने इम्पोर्टेंट हो जाएंगे मेरी लाइफ में। तो संगत जी, मैं उस तोते को ढूंढने के लिए हर रोज़ सुबह उठती थी मैं तीन बजे, और आसाम में दिन जल्दी हो जाता है तो चार बजे मैं वॉक पे निकल जाती थी। इससे पहले मैं बताना चाहूँगी संगत जी आपको कि आ, मेरे को हेल्थ इश्यूज़ थे बहुत ज़्यादा। जब सेकंड डिलीवरी हुई थी तो उस टाइम पे मेरे को वेरिकोस वेन की प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई थी and it was very severe. बिल्कुल बहुत थोड़ा सा वॉक करती थी, आ, बैठना पड़ता था, पेन बहुत थी, नसें बिल्कुल ब्लॉक हो जाती थी, ऐसा लगता था। तो अब देखो इसमें भी guruji का क्या कमाल था। guruji हर रोज़ मुझे उस तोते को ढूंढने के लिए उठाते थे। मैं पहले तीन बजे उठ के नहा धो के भगवान की तरफ मंदिर में बैठ जाती थी, जो कि मैं पूजा पाठ सिर्फ दिया जलाती थी। ज़्यादा पूजा पाठ में मेरा इतना था नहीं, बस भगवान को बोलती थी रक्षा करना, बाकी सब आपके ऊपर है। इतना ही था मेरा पूजा पाठ में, ऐसा कुछ नहीं था, बस भगवान में विश्वास था, उसी से चलते थे हम। तो उठाते थे guruji, पूजा करती थी मैं, फिर वॉक पे जाती थी। मुझे याद है छः सात दिन ही हुए थे तो मेरे पैर की नस बहुत ज़्यादा, पैर में बहुत दर्द हो गया था, सिवियर दर्द हो गया था। तो मैं बैठी हुई थी लिविंग रूम में और मैं guruji का स्वरूप, अभी तक भी विश्वास नहीं था मुझे guruji के ऊपर। मैं guruji का स्वरूप देख रही थी कि मैं कौन सा वाला guruji का स्वरूप डेवलप करवाऊँ, निकालूँ। अट्रैक्शन एक फिर भी हो रही थी आपको, अब आप मानेंगे कि अट्रैक्शन इतनी खींची जा रही थी मैं उनसे कि कुछ तो शक्ति है, कोई तो चीज़ है जो मुझे बहुत पुल कर रही है। तो मैंने देखा, फ़ोटोज़ देख रही थी, चोला देख रही थी, कौन से वाइट कलर का, येलो कलर का, मैचिंग अपने रूम के हिसाब से देख रही थी मैं। एंड संगत जी बिलीव मी, मुझे इंस्टाग्राम में मैसेज आता है कि तू मेरे कपड़े क्या देख रही है, मैं तो लाइट हाँ, और वॉक करने से सारी एलिमेंट्स दूर होती हैं। अब मैं तो शौक में चली गई हूँ क्योंकि मैं वॉक भी कर रही थी और कपड़े भी देख रही थी guruji के। तब मुझे आगे कनेक्शन हुआ कि है कुछ तो बहुत, मतलब मेरे गूज़ बम्स हो गए उस टाइम पे कि ऐसी इतनी पावरफुल चीज़ जो मेरे मन में चल रही है वैसी मुझे मैसेज मिल रहा है। और संगत जी उस वॉक को guruji ने करा करा के मेरी पूरी पैरों का जो वेरिकोस वेन की प्रॉब्लम थी वो कहाँ गायब कर दी मुझे सच में मालूम नहीं है। तब से लेके आज तक मुझे कभी पेन नहीं हुआ है। शुक्राना guruji, आपका अनंतम शुक्राना मेरे मालिक। संगत जी एक और मैं सत्संग सुनाना चाहूँगी आपको।
उस दौरान guruji हमेशा ब्रह्म मुहूर्त में उठाते थे बिना अलार्म लगाए। संगत जी, guruji मैसेजेस देते हैं और उस मैसेजेस में ही आपको आंसर्स मिल जाते हैं और काफ़ी टाइम guruji अपने दर्शन भी देते हैं, हमें पता भी नहीं चलता किस रूप में आते हैं किस रूप में नहीं आते हैं। guruji ने एक बार इंस्टाग्राम में मैसेज दिया कि मैं तेरे को कुछ दे के जाऊंगा तो उसको संभाल के रखना। अब आ, मैं पूरे दिन ढूंढती रहेगी कि guruji क्या देंगे क्या देंगे क्या देंगे पूरे घर में। आ, और guruji आप विश्वास करिए कि guruji ने मुझे एक अंगूठी दी जो मैं आपको फ़ोटो भी आपको शेयर कर दूंगी उसकी कि कौन सी अंगूठी दी guruji ने। वो मैंने पूरे घर में हमारी किसी की नहीं थी, झाड़ू पोछा होने के बाद देखा तो बहुत ही पुरानी अंगूठी थी वो, सिल्वर कलर की, उसके ऊपर एक नग लगा हुआ था, वेरी ब्यूटीफुल रिंग। इसके लिए भी guruji आपका बहुत शुक्राना। और ऐसी एक बार मैं सत्संग सुन रही थी और उस सत्संग में था कि guruji दर्शन देते हैं, अपनी निशानी छोड़ के जाते हैं। निशानी ये वाली अंगूठी तो बाद में छोड़ी थी, लेकिन ये सत्संग जो है उससे पहले वाला है। उसमें मैंने बोला कि guruji आप तो सबको कुछ सब कुछ देते हैं, आप कुछ दर्शन देंगे अपने, मैंने ऐसे ही बोला। और आप मानेंगे guruji वापस दीवार की तरफ मैंने मुड़ के देखा तो वहाँ एक त्रिशूल बना हुआ था वॉल पे, एक बटरफ्लाई बनी हुई थी और एक फेस बना हुआ था जिसमें आंखें, नाक और प्रॉपर फेस है। वो भी मैं आपको शेयर करूँगी फ़ोटो उसकी, वो भी मैं आपको संगत जी शेयर करूँगी फ़ोटो। संगत जी, guruji हमारे साथ हर एक सेकंड है, हर पल है। हम जो काम करते हैं, जो सोचते हैं या जहाँ हमें जाना होता है, वो सब guruji के आदेश से ही होते हैं। लेकिन हाँ, ये सच भी है कि guruji हमारी परीक्षा भी ज़रूर लेते हैं। हमें कितना विश्वास है उनके ऊपर। हमारे कर्म हैं वो हमें काटने तो हैं ही हैं, उसमें से भी guruji ने नाइन्टी परसेंट तो हमसे ले लिए हैं, टेन परसेंट दिए हैं कि वो हमें काटने हैं, वो भी हमसे नहीं हो पाते हैं सहन। लेकिन guruji वही परीक्षा लेते हैं उस टाइम पे कि क्या हम उन पे विश्वास करते हैं, क्या हमें विश्वास है कि वो हमारा साथ देंगे। एक और सत्संग सुनाती हूँ मैं आपको। अम, हम जिस घर में रहते थे उस घर में लोग बोलते थे बहुत सांप रहते हैं, बहुत पुराना घर था वो। और मैंने guruji से कहा था, मैंने guruji देखो मुझे सांप से बहुत डर लगता है, सांप अंदर नहीं आना चाहिए कभी भी। तो guruji ने मेरी बात वो तो सुन ली, <laughs> लेकिन एक दिन एक पार्सल आया हुआ था, वो बाहर रखा हुआ था। तो कोविड के टाइम पे हम हर चीज़ सैनिटाइज, जैसे आपको पता ही है सबको कि सैनिटाइज़ करके हम अंदर लेके आते हैं। तो पार्सल रखा हुआ था and I told my daughter कि बेटा उसको ना सैनिटाइज़ करके अंदर लिया। वो गई सैनिटाइज़र उठा के उसने अच्छे से सैनिटाइज़ किया उस पार्सल को। एंड आप मानेंगे नहीं संगत जी, उसके ऊपर एक सांप लिपटा हुआ था, कोबरा, और उस मेरी बेटी ने पूरा सैनिटाइज़ किया उसको, लेकिन उस सांप ने उसको कुछ नहीं किया। उसने जब पार्सल उठाया तब उसको महसूस हुआ कि आवाज़ आ रही है सांप की। जब उसने उठाया तो पार्सल फेंका तो वो सांप चुप चुपचाप वहाँ से नीचे चले गया, लेकिन मेरे बच्चे को उसने हार्म नहीं किया। तो ये guruji ही कर सकते हैं और कौन कर सकता है। और जैसे कि बोलते हैं जहाँ माँ शिव हैं वहाँ सांप तो होते ही होते हैं, बट हमने सुना बहुत था कि वहाँ सांप होते हैं और बच के रहना, लेकिन उसके बाद कभी भी ऐसा कभी इंसिडेंट नहीं हुआ। हम पूरे नाइन मंथ्स वहाँ रहे, बट हमारे साथ कभी ऐसा नहीं हुआ। तो शुक्राना guruji आपका। ऐसी मैं आपको एक और सत्संग सुनाती हूँ। ऐसे सत्संग तो बहुत सारे हैं मेरे पास, पर ये सत्संग मेरे लिए सबसे ज़्यादा ख़ास है क्योंकि ये मेरे फादर का सत्संग है। हर एक बेटी के लिए पेरेंट्स बहुत इम्पोर्टेंट होते हैं। तो आ, वही हुआ था कि जब मेरे फादर की तबीयत ठीक नहीं चल रही थी, उनको नींद की प्रॉब्लम हो गई थी, तो तब उस टाइम पे वो मेरे पास आए हुए थे। तो मैंने उनको बोला, मैंने मेरे फादर ने वो स्टोन पहना हुआ था गले में, तो मैंने कहा मैंने कहा पापा इसको निकाल दो, ये guruji हैं आपके साथ, वो ठीक कर देंगे आपको। तो पापा को भी विश्वास था कि वो ठीक हो जाएंगे और मैंने निकाल दिया। और मेरे मन में था कि guruji का स्वरूप मुझे गले में लॉकेट पापा को पहनाना है। तो जैसे ही मैंने वो निकाला उनके गले से वो स्टोन निकाला, अगले दिन मैं एक पार्लर गई थी, तो वहाँ जब पार्लर वाली थी उसी के पास ही guruji का स्वरूप था। उसने मुझे तुरंत बोला कि आप भी संगत हैं, आपको लॉकेट चाहिएगा तो आप ले लीजिएगा। तो मैंने उनसे तुरंत लॉकेट ले लिया। एंड संगत जी बिलीव मी, मेरे फादर स्लीपिंग पिल्स भी लेने लग गए थे, बट जिस दिन से वो guruji का स्वरूप पहनाया है अपने फादर को, तब से वो स्लीपिंग पिल का काम कर रहे हैं मेरे फादर के लिए। एंड uh, पापा को बीपी की प्रॉब्लम थी, इवन uh, वो भी नॉर्मल हो गया है। It is all because of Guruji. Guruji her second हर पल हम सबके साथ हैं। संगत जी हमें uh, महसूस करने की ज़रूरत है बस उन्हें, हर पल वो हमारे साथ हैं। हमारी छोटी छोटी विशेष जो होती हैं उन सबको पूरा करते हैं, चाहे हम उनको बताएं या ना बताएं।
उनको सब पता है। तो संगत जी मांगना नहीं चाहिए हमें गुरु जी से कुछ भी कि गुरु जी हमें ये दे दीजिए। गुरु जी हमें हमारी रिक्वायरमेंट से ज़्यादा देते हैं। जो गुरु जी बोलते थे, मंगो मत मन्नो। और आखिरी में मैं गुरु जी का शुक्राना करना चाहूँगी। गुरु जी आपका अनंतम शुक्राना, आपने मेरे परिवार की हर पल रक्षा की है और हर पल रक्षा करते रहिएगा और सब संगत की सभी मनोकामनाएं पूरी करिएगा। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम शुक्राना गुरु जी मेरे मालिक। जय गुरु जी।